नमस्कार, मैं हूँ kamal shrimali। आप सभी का स्वागत, अभिनंदन हमारे चैनल में और आज के इस विशेष एपिसोड में। हर व्यक्ति अपनी जन्म कुंडली के अनुसार सेकंड हाउस होता है धन और संपत्ति का, उसका रत्न पहनने को हमेशा तत्पर रहता है। लेकिन क्या ये सेकंड हाउस का रत्न अर्थात dhanesh ka ratna आपके लिए शुभ होगा? यह भी आपको सोच करके, विचार विमर्श करके किसी विद्वान, किसी सही ज्योतिषी से निर्णय करके पहनने की जरूरत है। आज का युग आधुनिक युग है जो आर्थिक स्थिति पर निर्भर करता है। धन के प्रति मोह मनुष्य को शुरू से ही रहा है। जीवन में सुख दुख की प्राप्ति प्राय धन पर ही निर्भर करती है। जीवन में सुख धन की प्रचुरता से तथा दुख धन के अभाव के कारण ही होते हैं। धन तथा सौभाग्य की प्राप्ति के लिए रत्नों को धारण करने का प्रचलन प्रारंभ से ही रहा है। रत्नों को धारण करना भाग्य परिवर्तन तथा भाग्य को सबल बनाने में उपयोगी माना गया है। प्रकृति प्रदत्त रत्नों में इतनी अद्भुत देवीय शक्तियां छिपी हुई है कि यदि किसी योग्य विद्वान की सलाह अनुसार उचित रत्न विधि पूर्वक धारण कर लिया जाए तो धारण करता व्यक्ति अपने समस्त कष्टों से मुक्ति पाकर जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में वांछित सफलताएं प्राप्त कर सकता है। ये रत्न प्रकृति की देन है जिनका धारण करना हमारे जीवन को सीधा प्रभावित करता है। इन रत्नों का सीधा संबंध ब्रह्मांड में स्थित ग्रहों और उपग्रहों से होता है और हमारा संबंध इन रत्नों से होता है। अतः विभिन्न रत्नों द्वारा हम निश्चित रूप से धन, दौलत और समृद्धि प्राप्त कर सकते हैं। इस समृद्धिमय पर्व, इस दीपावली के पावन अवसर पर हम भी रत्न धारण करके समृद्धिवान बन सकते हैं। चाहे इस दीपावली पर या इस दीपावली के बाद जब भी आप सोचें रत्न धारण करने के बारे में कि मुझे समृद्धिवान बनना है, मुझे धनवान बनना है, मुझे अपने जीवन में धन संचय का सुख प्राप्त करना है, तो ऐसी स्थिति में आपको द्वितीय का रत्न धारण करना चाहिए। लेकिन उसके पहले आपको ये जानकारी सुन लेनी चाहिए, इसको समझ लेना पड़ेगा। लग्न से संबंधित, लग्न का मतलब होता है जीवन, तो जीवन से संबंधित रत्न प्राय उपयोगी माना गया है, परंतु धन प्राप्ति के लिए, भौतिक समृद्धि के लिए, अचल संपत्ति के लिए द्वितीय भाव से देखे जाने वाले सभी फल जीवन में महत्वपूर्ण होते हैं। आगे मैं बारह ही लग्नों में द्वितीय से संबंधित रत्न का प्रयोग क्या-क्या फल देगा, इसका ज्योतिष की धारणाओं के आधार पर वर्णन कर रहा हूं। द्वितीय से संबंधित रत्न धारण करने से ये प्रभाव आपको मिलेंगे। सबसे पहले बात करता हूं मेष लग्न की। मेष लग्न में शुक्र, आप साथ में एक जो कुंडली आ रही है डिस्प्ले में उसको आप ध्यान से देखिएगा। मेष लग्न में शुक्र द्वितीय और सप्तमेश होता है। मारक सप्तमेश मारक होता है, तो मारक प्रभावी शुक्र लग्नेश मंगल का शत्रु भी होता है, अतः वाणी, धन व व्यवसाय की उन्नति और वृद्धि करेगा।
पत्नी की दीर्घायु करेगा, परंतु सप्तमेश होने से, लग्नेश का शत्रु भी होने से निश्चित रूप से स्वास्थ्य संबंधी चिंता भी पैदा करेगा, वो स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां भी आपको देगा। इसलिए सोच विचार करके आपने हीरा पहनना चाहिए। अब बात करते हैं वृषभ लग्न की। तो वृषभ लग्न में द्वितीय बुध होता है, जिससे संबंधित रत्न पन्ना है। बुध त्रिकोण का अधिपति भी होता है, अर्थात वृषभ लग्न में पंचम स्थान का अधिपति होने से अतः पन्ना धारण करने से धन की वृद्धि के अतिरिक्त ज्ञान, विद्या, वाणी, आकस्मिक धन, शांति, कुटुंब का सुख, संपत्ति के सुख में वृद्धि मिलेगी। इसलिए वृषभ लग्न वालों को पन्ना पहनना हर हाल में शुभ साबित ही होगा। आइए अब बात करते हैं मिथुन लग्न की। तो मिथुन लग्न में द्वितीय चंद्रमा होता है और सामान्य मार्केश भी होता है। प्रबल या शुभ अथवा सूर्य से दूर चंद्रमा होने पर मोती धारणकर्ता को अतः जो जातक है उसको आर्थिक उन्नति, मानसिक शांति, स्वास्थ्य, प्रमोशन, यह सब गुण प्राप्त हो सकते हैं। अन्यथा मार्केश होने से वही मोती अशुभ फल प्रदान आपको कर सकता है। इसलिए बहुत विचार विमर्श करने के पश्चात ही मोती धारण करना चाहिए। आइए बात करते हैं कर्क लगन की। तो कर्क लगन में कर्क लगन में द्वितीय सूर्य होता है, उसका अधिकृत रत्न माणिक्य होता है। तो कर्क लग्न के जातक को माणिक्य धारण करने से धन, स्वास्थ्य, विद्या, इन सब में वृद्धि मिलेगी, आंखों के रोगों की समाप्ति होगी और लग्नेश का मित्र भी है सूर्य, इस, इसलिए आर्थिक दृष्टि से जातक उन्नति प्राप्त करेगा। इसलिए हर हालत में कर्क लगन के व्यक्तियों को माणिक्य पहनना किसी भी ढंग से बुरा प्रभाव नहीं देगा, शुभ ही शुभ करेगा। आइए अब बात करते हैं सिंह लगन की। सिंह लग्न में बुध द्वितीयेश होता है, इससे संबंधित रत्न पन्ना धारण करने पर सिंह लग्न के जातकों को यश, मान, धन, संतान, बुद्धि, विद्या, वाक शक्ति, आयु में वृद्धि मिलेगी। अतः पन्ना धारण करना शुभ रहेगा। आइए बात करते हैं कन्या लग्न की। तो कन्या लग्न में शुक्र द्वितीयेश और भाग्येश होगा। यदि शुक्र निष्कलंक प्रभावी हो तो हीरा धारण करने वाले जातक की सर्वांगीण उन्नति अर्थात भाग्य उन्नति, धन वृद्धि, रोग शांति, अच्छा स्वास्थ्य और अच्छी विद्या, इन सब में वृद्धि करेगा। इसलिए आपको द्वितीय का रत्न धारण करने में कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। आइए बात करते हैं तुला लग्न की। तो, तो तुला लग्न में मंगल द्वितीयेश और सप्तमेश होता है। सप्तमेश होने के कारण मारक होगा। अतः तुला लग्न वाले जातक यदि मूंगा धारण करते हैं तो रोजगार, स्त्री अर्थात जीवन साथी, स्वास्थ्य व धनदायक तो होगा, परंतु जातक को स्वयं के लिए कष्ट साध्य हो जाएगा, कष्ट कारक हो जाएगा। अतः मूंगा उचित सलाह के पश्चात ही धारण करना चाहिए। आइए बात करते हैं वृश्चिक लग्न की। वृश्चिक लग्न का द्वितीय अतः सेकंड हाउस का लॉर्ड और पंचमेश दोनों ही बृहस्पति है, तो आपको पुखराज धारण करना श्रेष्ठ फलदायक हो जाता है। धन, मान, पुत्र सुख, विद्या, सफलता, अपने उच्च अधिकारियों की कृपा, सहयोग, इन सब में उन्नति मिलेगी, यह सब सुख प्राप्त होंगे। और क्योंकि लग्नेश का मित्र भी है गुरु, अतः यदि वृश्चिक लग्न वाले जातक पुखराज के साथ मूंगा धारण करें तो धन में विशेष वृद्धि होगी और साथ ही साथ स्वास्थ्य में सुख शांति मिलेगी। आइए बात करते हैं धनु लग्न की। धनु लग्न में सेकंड हाउस का लॉर्ड शनि का रत्न नीलम धारण करने से व्यक्ति की सुख प्राप्ति की संभावनाएं धूमिल हो जाती है। ठीक, कारण एक तो ये लग्नेश का शत्रु है, वहीं दूसरी ओर मार्केश और पराक्रमेश भी है। थर्ड हाउस का अधिपति जब भी होगा तो आठवें से आठवां, एट्थ हाउस से वापस एट्थ हाउस जब आप गिनेंगे तो थर्ड हाउस आएगा, तो इसको प्रबल मारक बोला जाता है। अतः नीलम पहनने से छोटी बहन का ही सुख मिलेगा। सेकंड, शनि की दशा में उचित परामर्श के पश्चात धारण कर सकते हैं। इसके अलावा नीलम धारण करने का स्पष्ट रूप से मना किया जाएगा, अर्थात नीलम धारण करना आपके लिए खतरे की घंटी मानी जाएगी। आइए बात करते हैं मकर लग्न की। मकर लग्न में द्वितीय शनि स्वयं लग्नेश भी होता है, अतः नीलम धारण करने से स्वास्थ्य, विद्या, धन, आयु, उन्नति, भाग्योदय में वृद्धि और यकायक धन प्राप्ति का योग बनेगा। तो इसलिए नीलम धारण करने में शुभ ही शुभ है। आइए अब बात करते हैं कुंभ लग्न की। तो कुंभ लग्न में बृहस्पति द्वितीय होता है, लग्नेश का शत्रु भी होता है। पुखराज धारण करने से साली, अनुज बहनोई अर्थात छोटा बहनोई, इनका सुख मिल सकता है, लेकिन स्वयं की आंखों और कान के रोग आपको परेशान करने लग जाएंगे। आयु, मान, प्रतिष्ठा में वृद्धि मिलेगी, इसलिए उचित परामर्श करने पर ही आप पुखराज पहनना शुभ होगा। आइए बात करते हैं मीन लग्न की। मीन लग्न में मंगल द्वितीयेश और भाग्येश भी होता है। मूंगा धारण करने से व्यक्ति की आर्थिक उन्नति और भाग्योदय में प्रबल सहायक अर्थात कारक होता है। अतः आपको मूंगा पहनने शुभ ही शुभ माना जाएगा। इस प्रकार उपरोक्त जानकारी के अनुसार आप इस दीपावली पर उचित रत्न धारण करके अपने जीवन में सुखद आर्थिक परिवर्तन ला सकते हैं। वैसे रत्न पहनने में एक सिद्धांत काम करता है, वह है फर्स्ट हाउस का रत्न, फिफ्थ हाउस का रत्न और साथ में नाइन्थ हाउस का रत्न। फर्स्ट अर्थात जीवन, फिफ्थ हाउस अर्थात आपकी बुद्धि, आपकी संतान, आपकी मानसिकता और आपकी एजुकेशन, ये सब फिफ्थ हाउस से देखा जाता है। डे टू डे की आमदनी आप फिफ्थ हाउस से देखते हैं। एप्लीकेशन जो भी बुद्धि का आप इस्तेमाल करते हैं वो फिफ्थ हाउस से किया जाता है। और साथ ही साथ भाग्य, जिस व्यक्ति का भाग्य बलवान हो, जिस व्यक्ति को भाग्य का सपोर्ट मिल जाए, उस व्यक्ति को चाहे उसकी दशा कितनी भी कमजोर हो, उसके बावजूद भी वो व्यक्ति अपने जीवन में आगे बढ़ सकता है, फाइटर बन सकता है। तो फर्स्ट हाउस का मतलब जीवन, जीवन का मतलब जब तक आपका स्वास्थ्य अच्छा है, जब तक आपका जीवन, जब तक आप काम कर सकते हैं, जब तक आपकी बुद्धि काम करेगी तब तक भी आप काम कर सकते हैं। तो यह सब एक दूसरे के पूरक हैं। जीवन, आपकी बुद्धि और आपका भाग्य, इन तीनों को यदि बलवान बना दिया जाए तो व्यक्ति अपने जीवन में भाग्य वृद्धि कर सकता है। और इसी का नाम हमने दिया है श्री भाग्यवती रत्न लॉकेट। अर्थात फर्स्ट हाउस, फिफ्थ हाउस और नाइन्थ हाउस आपके लग्न के अनुसार तीनों रत्न इकट्ठे करके एक ही पेंडल बना दीजिए, वो आपके भाग्यवृद्धि लॉकेट का काम करेगा। तो ये था द्वितीय पहनना शुभ या अशुभ, इसके बारे में ही मैंने विश्लेषण दिया है। इसके बारे में और कोई जानकारी लेना चाहते हैं और कोई आपके शंका समाधान है, आप निश्चित रूप से कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, आप Whatsapp कर सकते हैं, आप ईमेल कर सकते हैं। और यदि अपनी कुंडली पर विश्लेषण करना चाहें, जो कि सबसे ज़्यादा सही होगा, आप एक प्रश्न का उत्तर मांगेंगे, मैं सब एक ही प्रश्न पे कंसंट्रेट करके उसका उत्तर दूंगा। लेकिन जब आप और हम सामने बैठेंगे या फ़ोन पर होंगे, तब आपकी कुंडली के बारे में एक साथ में बहुत सी पॉइंट्स पर हम डिस्कस कर सकेंगे और फिर उसके बाद में रिजल्ट निकाल सकेंगे कि आपको क्या उपाय करना चाहिए और वास्तव में उपाय की ज़रूरत है भी या नहीं। सबसे पहले ये भी देखना जरूरी है। तो इस एपिसोड में इतना ही, लेकिन ये एपिसोड कैसा लगा, आपकी उम्मीदों पर कितना खरा उतरा है, ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, चाहे अच्छा या बुरा। आप बुरा बोलेंगे या बुरा लिखेंगे इसमें मुझे कोई संकोच नहीं है, ना मुझे बुरा लगने वाला है, क्योंकि इससे हम आपकी उम्मीदों पर खरा उतरने के लिए और ज़्यादा मेहनत कर पाएंगे, और ज़्यादा विषय ढूंढ पाएंगे, और ज़्यादा हम रिसर्च करके उसके बाद अच्छा एपिसोड आप तक ला पाएंगे। स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, अपना, अपने बच्चों का, अपने जीवन साथी का और हाँ घर के बुजुर्गों का बहुत बहुत ख्याल रखिए। यह दीपावली को आपने मील का पत्थर बना देना है। इसके लिए जितना हो सके अपने आप को मजबूत करिए, प्रभावशाली बनाइए और साथ साथ में सकारात्मकता लाइए, पॉजिटिव माइंडसेट के साथ में कोई भी काम कीजिए, फाइटर बन जाइए और फाइटर हमेशा जीतता है। आप सभी को मेरा नमस्कार, शुभकामनाएं, ईश्वर आपकी रक्षा करे।
जीवन में समृद्ध होना, सफल होना मात्र सपना नहीं है, यह उपहार है आपके मेहनत का, संघर्ष का। लेकिन कभी-कभी यह ख्याल आना भी स्वाभाविक है कि मुझे वो सब नहीं मिला जिसका मैं हकदार हूँ। पेट तो आपका बचपन में भी भरता था जब आप कुछ काम नहीं करते थे। जीवन में अचानक आई रुकावटें, बाधाएं, परेशानियां हमारे संतुलन को बिगाड़ देती हैं। जीवन नीरस, अभावग्रस्त, दीन लगने लगता है। निर्णय शक्ति क्षीण लगने लगती है। जब सभी कहते हैं कि हम भी परमात्मा के अंश हैं, ईश्वर की संतान हैं, तो ये अभाव क्यों? यदि आप भी ईश्वर के संतान हैं तो याचना नहीं, अधिकार है आपका समृद्धिशाली होना। हमारे शास्त्र, वेद पुराण भरे पड़े हैं इस खजाने तक आपको पहुंचाने के लिए। कहा जाता है दीपावली पर्व चातुर्मास में आने वाला पर्व है और भगवान विष्णु जो लक्ष्मी को नियंत्रित करते हैं वे निंद्रा में रहते हैं। इसलिए चतुरा लक्ष्मी को बुद्धि विवेक से कोई वश में कर सकता है तो वे हैं प्रथम पूजन विनायक। इसीलिए दीपावली पर लक्ष्मी विनायक की पूजा करने की परंपरा है। दीपावली पर्व एक ऐसा प्रकाश पर्व है जो थोड़े से प्रयास, विश्वास व श्रद्धा के साथ मां लक्ष्मी को आमंत्रित करता है हमें समृद्धिशाली बनाने के लिए। इस लक्ष्मी विनायक कलश में संकलित की गई है 21 प्रकार की विलक्षण सामग्रियों को मंत्र जाप अनुष्ठान प्राण प्रतिष्ठा से जागृत किया है पंडित shrimali ji के सानिध्य में विद्वान कर्मकांडी पंडितों द्वारा। इस कलश के निर्माण करने का उद्देश्य यही है कि आपको धन और बुद्धि दोनों की प्राप्ति हो और पूर्ण हो आपकी समस्त मनोकामनाएं, रिद्धि सिद्धि शुभ लाभ सहित अक्षय लक्ष्मी का भंडार।